Hello students, welcome to study 24। तो 2023 का एक और डीवी नोटिस मैं आपके सामने लेकर आ गई हूँ और इसमें एक 2022 का भी अपॉइंटमेंट लेटर है, उन दोनों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो देख लेते हैं कहाँ का आपका ये डीवी का नोटिस साइड में मैं लगा दे रही हूँ और पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये टू करके इनका नेम वगैरह लिखा हुआ है और है कहाँ का, ministry of consumer affairs, food and public distribution, department of food and public distribution का वाला डिपार्टमेंट है आपका, न्यू दिल्ली का, ठीक है। क्या है ये, provisional appointment to the post of MTS मिला हुआ है आपको। प्री अपॉइंटमेंट फॉर्मेलिटीज के लिए आपका ये नोटिस है। With reference to the subject mentioned above, you are informed that on the basis of MTS Havaldar 2023 conducted by SSC, you are being considered for appointment. आपको अपॉइंटमेंट मिली है, इन पे मैट्रिक्स लेवल, ये सारी चीजें। फिर the SSC has nominated you for appointment to the department of food and public distribution. In this connection you are requested to fill the enclosed attestation form. Attestation form इन्होंने भेजा है इन ट्रिप्लिकेट, यानी कि तीन सेट्स आपको अटेस्टेशन फॉर्म के लेके जाने हैं। तीन सेट आपको, ये क्या होता है, ट्रिप्लिकेट। ट्रिप्लिकेट मतलब तीन सेट अटेस्टेशन फॉर्म के आप फिल करेंगे, वो आपको करना है। हाँ, क्या बताया गया है, you are requested to fill in the enclosed attestation form in triplicate affixing one copy of your recent passport size photograph on each them. तीनों पर एक एक फोटोग्राफ लगेगी आपकी। It may be return to this department duly filled in latest by eighteenth January, यानी कि 18 जनवरी तक आपको ये रिटर्न कर देना है। 18 जनवरी तक अटेस्टेशन फॉर्म भेज देना है उनको, डिपार्टमेंट को, ठीक है। You are also require requested to submit the character certificate, वो डुप्लीकेट होगा आपका दो सेट में, ये तीन सेट में, ठीक है। Issued by two different persons, और दोनों कैरेक्टर पर अलग अलग आप गजटेड ऑफिसर के साइन कराएंगे। In case you are employed under central, अगर आप किसी जॉब में तो वही वाला आपका कैरेक्टर चल जाएगा। You are also required to be medically examined by the civil surgeon और अदर मेडिकल ऑफिसर इक्विवेलेंट रैंक, आपको मेडिकल भी अपना कराना है, ठीक है। You are also requested to send the self attested photocopy. फिर आपको क्या क्या सेंड करनी है, देखो अटेस्टेशन फॉर्म सेंड करना है, अटेस्टेशन करना है, मेडिकल करना है, कैरेक्टर करना है, और अपना बेसिक डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं, आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड करना है, और आपको बर्थ सर्टिफिकेट, वही टेंथ की मार्कशीट होती है, एजुकेशनल जो भी रहेंगी, ठीक है, इसेंशियल क्वालिफिकेशंस आपकी टेंथ ही वही हो जाएगी। S C S T O B C का मतलब कास्ट सर्टिफिकेट का जो भी आपका सर्टिफिकेट है उसका आपको भेजना है। If any certificate regarding claiming age registration, मतलब ये बेसिक चीज़ें, आधार कार्ड, क्वालिफिकेशंस और आपका कास्ट सर्टिफिकेट और बाकी मेडिकल कैरेक्टर अटेस्टेशन, ये सारी चीज़ें आपको 18 जनवरी तक इनको सेंड कर देनी है।
और आप इसको कैसे कर सकते हैं, मेल कर दीजिएगा, बाय पोस्ट भी कर सकते हैं, दोनों तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपका ये अटेस्टेशन फॉर्म आ गया है आपका। अटेस्टेशन फॉर्म में देखिए वही अटेस्टेशन है आपका, और फिर नीचे देखिए सर्टिफिकेट ऑफ कैरेक्टर दे रखा है, मेडिकल सर्टिफिकेट और वही डिक्लेरेशन वाला, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी आई थी इसके साथ। 2023 का ये वाला आपका आ गया, मिनिस्ट्री ऑफ फूड वाला आ गया है। फिर ये आपका देख लेते हैं हम लोग, ये तो 2023 की बात हो गई, एक आपका 2022 वाला भी है। 2022 वाला ये बाय पोस्ट आया है कैंडिडेट को। क्या आ गया है इसमें देखिए, कहाँ से आया है ये, ministry of information and broadcasting publications division, ये भी आपका न्यू दिल्ली का है। ये 3 तारीख को आपका आया था। देखिए सब्जेक्ट है आपका offer of appointment to the post of MTS, ये है आपका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट। इसमें आपकी वही टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी, कॉन्ग्रेचुलेशंस, और फिर है I am directed to say that you have been nominated for the post, ये सारी चीज़ें आपकी लिखी हुई हैं 2022 में। You are hereby offered as appointment to the post MTS, following terms and conditions रहती हैं। वही पे मैट्रिक्स लेवल आपका appointment to the post staff in this division, you are liable to serve the India in any part of India, ठीक है, कहीं पर भी आपको मतलब अपनी सर्विस देनी होगी इंडिया में। You will not be entitled, कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस आपको नहीं दिया जाएगा जब आप डीवी के लिए आएंगे या ज्वाइनिंग के लिए आएंगे। फिर in accordance with orders in force with regard to recruitment to service under the government of India who has enter into contract marriage में है या उसके लिए वो आपको क्या करा जाएगा, this offer of appointment should in that case be treated as cancel, ठीक है, कैंसिल कर दिया जाएगा। ये पढ़ लीजिएगा, जिसकी एक से ज़्यादा वाइफ हैं या उस तरीके से बिना डिवोर्स लिए एक से ज़्यादा शादी कर रखी हैं तो वो कैंसिल कर दिया जाएगा उनका। इस तरीके से ये पूरा आप पढ़ सकते हैं। टर्म एंड कंडीशन हम लोग देख चुके हैं प्रीवियस भी, और जो हमारे अपॉइंटमेंट लेटर आए थे। फिर आपका है you will be on probation period 2 years का आपका होता है। फिर during the period of probation the appointment may be terminated at any time, किस 2 साल के पीरियड में आपको कभी भी टर्मिनेट किया जा सकता है, ठीक है। The appointment is also subject to taking oath of allegiance लेना पड़ेगा आपको, समर्पण की ओथ। अदर कंडीशन और कौन कौन सी आपकी जो भी होंगी रूल्स और रूल्स आपके आते रहेंगे, वो आपका फॉलो करना है आपको। फिर in case the office offer is acceptable, अगर आपको ये ऑफर एक्सेप्ट है तो आपको क्या करना पड़ेगा, and you fulfil the condition stipulated above, you may submit your willingness to join in this department along with the documents. आपको अपनी विलिंगनेस भेजनी है विद डॉक्यूमेंट्स, बाय पोस्ट भी कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं, ठीक है। ये उनके पास देखिए पहले बाय पोस्ट आया था, मेल बाद में आया, ठीक है, तो आप मेल भी कर सकते हैं और बाय पोस्ट दोनों तरीके से कर सकते हैं। क्या क्या भेजना है, certificate, marksheet of matriculation showing date of birth, other requisition requisite qualification, जो भी आपने क्वालिफिकेशन अपनी फिल करी हैं वो भेजनी है, along with self attested photocopies thereof.
और उनकी क्या भेजनी है, फोटोकॉपी भी सेल्फ अटेस्ट करके भेजनी है, ठीक है। और आपका photocopies of certificate in support of your category applied, जो भी आपकी कैटेगरी है वो आपको करनी है। इनकम वही ई डब्ल्यू एस वाला आपका जो भी है, E W S, S C, S T, O B C जो भी आपकी कास्ट वाली है वो आपको करना है। फिर आपका है in this regard it is also hereby inform that your document verification will be conducted by इनके द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ I and B के द्वारा आपका डीवी होगा। And you will be intimated regarding the same in due course of time. आपको कुछ समय बाद उसके रिगार्डिंग में मतलब वो इन्फॉर्म कर देंगे कि कब आपका डीवी होने वाला है। This issue with the approval of competent authority, ये सारी चीज़ें आपकी हैं, मतलब आपको अभी ACCEPTANCE अपनी भेजनी है और ये सारे डॉक्यूमेंट्स को इंक्लोज करके अपना ACCEPTANCE भेज देनी है। फिर आपका डीवी के लिए वो बाद में बुला लेंगे, ठीक है। और आपको अगर कोई डाउट हो तो इसमें आपका कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा होगा, आप उस पर कॉल भी कर सकते हैं। तो ये आपका 2022-23 था, 23 का आपका डीवी का नोटिस और एक आपका ये ACCEPTANCE वाला। तो मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में, इसी तरीके की इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। कोई क्वेरी है इस नंबर पर कॉल मैसेज कर सकते हैं। Thank you.